इस खास बुलिटिंग की शुरुआत करेंगे इक शानदार ख़वर के साथ इस साल पैर उलिम्पिक्स में पहली बार खेले जा रहे बैडमिंटन में प्रमोद भगत ने गोल्ड मेडल जीत कर इतिहास रच दिया है उन्होंने बिटिन के डेनियल बेथिल को फाइनल में एक तरफ़ा अंदाज में हरा कर ये जीत अपने नाम की है 21-14 से पहला गेम जीतने के बाद दूसरे गेम में बिटिश शटलर ने वापसी की लेकिन 4-11 से पिछडने के बाद प्रमोद ने पलटवार किया और 21-17 से जीत हासिल कर मैच अपने नाम कर लिया है यह भारत का टोक्यो पैर ओलिम्पिक्स खेलों में इदिन का दूसरा और अब तक का कुल चौथा गोल्ड था आपको बता दें दुनिया के नंबर एक खिलाडी और एशियाई चेंपियन 33 वर्शिये प्रमोद भगत ने SL3 क्लास में जापान के दाइसु के फुजिहारा को 36 मिनट में 21-21-21-16 से हरा कर फाइनल में जगा बनाई थी प्रमोद ने विश्व चेंपियनशिप में 4 गोल्ड समेट 45 अंतराश्ट्रेय पदक जीते हैं वहीं BWFA विश्व चेंपियनशिप में पिछले 8 साल में उन्होंने 2 सवर्ण और 1 रजट जीता है 2018 पैरा एशियाई हिलो में उन्होंने एक रजट और एक कान से पदक भी जीता था वहीं उत्राघंड में आज सीम आवाज पर जनता मिलन कारिकरम का आयोजन किया गया इस दौरान बड़ी संख्या में लोग मुख्यमंत्री आवाज पर अपनी फर्यादे लेकर पहुंचे मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी ने कारिकरम में आये सभी लोगों के शिकायतों और समस्याओं को एक एक कर सुना और मौके पर ही अधिकारियों को उनके निस्तारण के निर्देश भी दिये है मुख्यमंत्री ने कहा कि जनता दर्शन कारिक्रम में प्राप्ट सभी जन शिकायतों की मौनिटरिंग मुख्यमंत्री कारयाले से की जाएगी अधिकारी पूरी गंभीरता से सभी शिकायतों का निस्तारण समय बदधता से करे यदि किसी भी स्तर पर लापरवाही पाई गई तो जिम्मेदारी फिक्स करते हुए कड़ी कारवाई की जाएगी आपको बता दें कि जनता मिलन कारिकरम में आए सभी फर्यादियों की शिकायतों का पंजी करण किया गया है और उन्हें रेजिस्टर में दर्ज भी किया गया है जानकारी के मुताबिक आज के जनता मिलन कारिकरम में करीब 300 लोगों ने अपनी शिकायतों और समस्याओं का पंजी करण कराया है नहीं हमने कभी शुरुआत की है कि लोग जो है जो कि प्रतेक दिन लोग मिलना चाहते हैं इसलिए हमने आज एक टाइम निर्दारित करके आज हमने सभी लोगों को एक सुनने का प्रयास किया है उनकी समस्याओं को जानने का प्रयास किया है कुछ लोगों ने यहाँ पर अपना बताया भी है और कुछ ने अपने आवेदन पत्रों के माद्यम से भी लिखकर दिया है हम सभी लोगों की समस्याओं को हम लोगों ने सुन लिया है कि जितनी भी समस्या आई हैं उन समस्याओं का जो एक सरली करण समाधान और निस्तारण की जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया के तहट उनको सलूसन की ओल ले जाएं उनका समाधान करें उनका निस्तारण करें और उनका सरली करण करके दोगो रात पहुचाने का काम करें और मुख्यमंतरी कारेले से मैंने कहा है मेरा मुख्यमंतरी कारेले स्वेम वन सक्रीजों की मोनिटरिंग करेगा जितने भी यहाँ पर आवे दिन पत्र आये मुख्यमंतरी पुषकर सिंग धामी को डिग्री कॉलेज के नए भवन का लुकारपन करना था जिसके लिए एक कारिकरम का आयोजन किया गया पर कारिकरम में CM के पहुँचने से पहले ही BJP विधायक और पार्टी कारिकरताओं में जोरदार बहस हो गई आपको बता दें कि जिस वक्त ये विवाद हुआ उस वक्त सिक्षा मंतरी धन सिंग रावत भी मौके पर मौझूद थे पर उनके सामने ही विधायक जी का गुसा सातवे आसमान पर पहुँच गया और उन्होंने कारिकरम को छोड़े तकी धमकी दे डाली इस दौरान विधायक निडर होकर अपने ही पार्टी के कारिकरताओं को धमकी देते हुए भी नजर आए हैं बता दें बीचेपी विधायक जिस कारिकरता से उलचे हैं वो जिला पंचायत के सदस्य हैं और पार्टी के लिए 15-20 सालों से काम कर रहे हैं जिला पंचायत सदस्य वीर सिंग का कहना है कि विधायक जिस तरीके से अब शब्दों का प्रयोग कर रही हैं उससे कारिकरताओं का मनोबल भी गिर रहा है एक विधायक को ये शोभा नहीं देता कि वो अपनी ही पार्टी के कारिकरताओं को इस तरीके से धमकाए खास बात ये है कि उच्चे सिक्षा विवाग के कारिकरम को उमेश शर्मा काउ अपना निजी कारिकरम तक बताने लगे और कारिकरताओं को कारिकरम से निकलने तक की धंकी देने लगे साथ ही वह मंत्री धन सिंग रावत से यह शिकायत करते हुए नजर आए कि ये कारिकरता मुझे अपना विधायक नहीं मानते हैं और शेत्र में मेरे जो भी पोस्टर लगते हैं ये उनको फार देते हैं वहीं 2022 के विधान सभाद चुनाओं से पहले इस तरह की फूट पार्टी के लिए चिंता का विश्यवनी हुई है चुनावी रण में जाने से पहले पार्टी में इस तरह के मतभेद भारी पढ़ सकते हैं में उत्राखट में खटीमा से चली कॉंग्रेस की परिवर्तन यात्रा आज लालकुआ पहुची जहां कॉंग्रेस कारिकरताओं ने परिवर्तन यात्रा का जोड़दार स्वागत किया इस दौरान हजारों की संख्या में मौझूद युवा कारिकरताओं ने वियाईपी गेट से सभास्थल हाट बाजार तक बाइक रैली भी निकाली इस दौरान पूर्व सियम हरी शरावत ने कहा कि परिवर्तन यात्रा का मकसद कॉंग्रेस का मुख्यमंत्री बनाने का नहीं बलकि परेशान आम आदमी को जिन्दा रखने के मकसद से ये यात्रा निकाली जा रही है उन्होंने कहा प्रदेश की जनता बिरोजगारी महंगाई से तरस्त है किसान काले कृशी कानूनों के विरोध में सडकों पर हैं पेट्रोल डीजल के दाम आस्मान छू रही हैं विकासकार ये ठप हैं पर बीजीपी सरकार के कानूं में जूं तक नहीं रिग रही उन्होंने कहा कि आज देश का लोकतंत्र खत्रे में हैं मोदी सरकार सिर्फ अंबानी और अडानी को लाव पहुँचाने का काम कर रही है और इनी सभी समस्याओं से निजात दिलाने के लिए कॉंग्रेस ने परिवर्तन यात्रा का आयोजन किया है उन्होंने कहा कि 2022 के चुनाओं में जन्ता कॉंग्रेस को ही सत्ता में लाने वाली है तस्वीरों में आप देख सकते हैं परिवर्तन यात्रा लालकुआ पहुच चुकी है जहां पर इससे पहले पूर्व मुख्यमंत्री हरी शावत ने भी कहा था कि परिवर्तन यात्रा दर करेगी एप स Au कि में सिर्दे कानऄला नहीं हिछ उत्राखनले PHIL ऐसे में सत्ता में परिवत्रण ला के ही इसकी पूर आऊध्र करेगी परिवर्त्रन की और वहां से मुत्राखनल के भागी परिवर्ण के एक को आगे बढ़ाएंगे एक नए सिरे से नए आकांग्षाओं का नए विश्वास का नए सूर्योदाई के उत्राखंड का निर्मान प्राग्ण करेंगे कि उत्राखंड के पूर मुख्यमंत्री त्रिवेन सिंग रावत हरिद्वार पहुंचे जहां उन्होंने कंखल स्थेत जगत गुरु आश्रम में जगत गुरु शंकराचारे राज राजेश्वरानंद महराज से मुलाकात कर 2022 के विदान सभाचुनाओं में जीत का आशिरवात लिया इस दोरान जगत गुरू राज राजिश्वरानंद ने तृवेंद सिंग रावत को अब तक का सबसे बहतर मुख्य मंत्री बताते हुए कहा कि तृवेंद सिंग रावत के कारेकाल में प्रश्टाचार मुक्त उत्राखण का सपना साकार हुआ है वहीं त्रिवेंद्रे सिंग रावत ने भी 2022 विधान सवाचुनाओं में बीजेपी की बड़ी जीत का दावा करते हुए कहा कि इस बार उनकी पार्टी उत्राखण में एक बार बीजेपी और एक बार कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बनने वाले मिथक को तोड़ेगी वहीं उन्होंने आम आदमी पार्टी से बीजेपी को कोई खत्रा ना होने की बार कही है उन्होंने कहा कि उत्राखण की जनता राश्ट्रवादी विचारधारा वाली पार्टी को ही वोट देती आई है और आगे भी बीजेपी को ही वोट देखे तें business Central । 2 । कि आच देखें और यह कि 2004 में लोग सब्स्वा का 만든 रॉप्ष्जा है हुआ कि अ। 2014 में लोगस्वाघ्वा चुना हुआ सब लूजार संब और 2010 में लोगस्वाघ्वा चुना हुआ है A यह सोच इब बद्लेगी और 2022 में भार्वती जन्ता पार्प्रप्य सरकार उत्राखंड में बनेंगी जब होई खत्रा नहीं है देखें उत्राखंड के लोग रास्ट्रवादि वीचार धरादारा के लोग रास्ट्रिय तो जावर्प्रों के साथ और अभी किसी मुख्यमंत्री का व्यतित में हुआ है तो इसलिए इन्होंने एक दिशा दिशा और एक सबसे बड़ा भृष्टाचार मुख उत्राइंचल बनाने का जो संकल्प था वो इनके द्वारा पूरा किया गया है और आगे भी भृष्य में भी उत्राखंड का जो है यह जो प्रेश्टाचार और अनयतिकता है उसके ब्रुद्ध इनका जो अभिहान है वो जारी रहेगा अरेक क्यों नहीं वो तो स्वभाविक है 2022 के विधानसभा चुनाओं में आमादनी पार्टी 70 विधानसभा सीटों पर ही अपने प्रत्याशी उतारे की यह जानकारी आमादनी पार्टी के सहप्रभारी राजीव चौधरी ने दी है उन्होंने बताया कि 31 अक्टूबर तक पार्टी सभी विधानसभा के प्रत्याशीओं के नामों की सूची गोशित कर देगी इसके साथ ही उन्होंने कहा कि उत्राखंड की जनता आम आद्मी पार्टी को तीसरे विकल्प के रूप में देख रही है और पार्टी पर भरोसा भी जता रही है उन्होंने कहा कि उत्राखंड में लोग हर रोज हजारों की संख्या में आम आदनी पार्टी से जुड़ रहे हैं इस दौरान उन्होंने विपक्ष पर निसाना साते हुए कहा कि बीजेपी और कॉंगरेस ने समय समय पर सर्तासीन होकर प्रदेश का विकास करने के बजाए विनाश किया है दोनों पार्टियोंने उत्राखंड को करज के बोज तले धकेल दिया है उन्होंने आगे बात करते हुए कहा कि अगर आम आदनी पार्टी सत्ता में आती है तो उत्राखंड में बिजली और पानी को फ्री कर दिया जाएगा जो विकास मॉडल दिल्ली में स्थापित किया गया है वही उत्राखंड में भी स्थापित होगा तो उत्राखंड की 70 विधान सबाद सीटों पर चुनाओ लड़ने का एलान कर दिया गया है और साथ ही कहा गया है कि आम आदनी पार्टी दिल्ली मॉडल को उत्राखंड में भी लागू करेगी पाडी में इस साल भी मॉक ड्रिल का आयोजन करने के मामने में पुलिश परसासन की सुस्ती साफ नजर आई है आपको बता दें पाडी में पुलिस के द्वारा आपदा राहत एवं बचाओ कार की मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया है परियायोजन उस वक्त किया गया है जब बरसाती सीजन खत्म होने की कगार पर है जिसका सीधा असर पुलिस के आपदा प्रसिक्षड पर पढ़ रहा है इसी के चलते थाने में तैनाद पुलिस जवानों को एडिशनल स्पी ने जम कर फटकार लगाई है बता दें एडिशनल स्पी पौडी थाने का अर्धवार शिक ने रिक्षंट करने के लिए थाने पहुंची थी जहां एडिशनल स्पी मनीशा जोशी ने थाने में तैनाद पुलिस जवानों को निर्देश दिये हैं कि बरसाती दोर ने पटने तक मौक ड्रिल आयोजित करते रहें जिससे मौक ड्रिल में पेश आ रही खामियों से सबक भी लिया जा सके एडिशनल स्पी ने कहा कि किसी आपदा के घटित होने पर पुलिस जवान पूरी तरह से SDRF के भरों से ही रहते हैं और पूरा भार SDRF को अपने भरों से उठाना पड़ता है एडिशनल स्पी ने कहा कि आपदा का बेहतर प्रसिक्षन ही पुलिस जवानों का अनुभव बढ़ा सकता है इसलिए पुलिस जवानों को मौकड्रिल आयोजित करते रहने के लिए सक्त निर्देश दिये कहे हैं साथ ही पुलिस के जवानों को आम जंता से सलीके से पेश आने को भी कहा किया है तो इसके लिए मैंने ड्रिल करवाई ही प्राक्स करवाई है काफी बढ़िया से लोगना मुझे प्रेजेंटर के दिखाया अभी हमारे तासिक्षन जावता से काफी बढ़िया है उसको म्यूस कर लेंगे तो रेस्क्य में हमारी बहुत अबदा मादा दोगी अभी लगाता जार बारिश जारी है अगला एक दो मेना सेंसिटिव है तो इसी की मते नज़र मैंने उसकी ड्रिल करवाई उसकी पुक्तियोदेश की और आगामी आने माले समय में एलेक्षन के थाएं कि वोड़ासा हमारे लोगनार की सिचुएशन दीगर्ष में की समाहाम नाय रहती है तो उसी सब के संबने मैंने उनको निर्देश चाली है पुब्लिक बीहेवर बहुत इंपॉर्नें है और हम वैसे जि मित्धर पोलिस का subconscious लेके चलते हैं तो कई बाइ शिकायटे आदी थी हैं कि पुलिस के दोरा प्स्पिज़ किया गया तो मैने उनको निर्देश इत किया कोई भी परस्थिती हो हम वर्दी में हैं तो हमें अच्छे से ही बिहेव करना है यह हमें प्रतियां करते ही चलना पड़े जा वहीरुदरुपुर के सीटकुल में स्थित HP कम्पनी के कर्मचारियों ने BJP नेता विकास शर्मा को ग्यापन सौपकर नौकरी पर बहाल करवाने की मांग की बता今天 एचपी कमपनी के सिटकुल स्थित प्लांट को बंद करने की तयारी की जा रही है जिसके चलते कमपनी ने तमाम करमचारियों को नौकरी से निकाल दिया है जिससे करमचारियों के सामने रोजी रोटी का संकट खड़ा हो गया है जिसके चलते करमचारियों ने नौकरी बचाने के लिए वरिष्ट बीजेपी नेता विकाश शर्मा से मिलकर उन्हें ग्यापन सौपा है जिस पर उन्होंने नौकरी पर बहाल करने की गुहार लगाई है मामले को विकाश शर्मा ने श्रम आयुक्त विपिन कुमार से फोन पर बातचीत कर करमचारियों की समस्या का निस्तारण करने की मांग की है उन्होंने कहा है कि करमचारियों के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए इसके साथ ही उन्होंने एचपी कमपनी के एचार हेड राजेश गौतम से भी बात कर एचार को जल्द ही प्रकरंट को सुलजाने की बात कही है तो नौकरी पर दुबारा बात किया जाए इसके बार गौई गबाते हुए ग्यापन सौपा गया है जिसके बाद बी जे पी नेता ने शर्म आयुक्त से सीधे बात की यूद बीजे पी हेड से बात की जाए और इन सभी लोगों को जल्द ही दोबारा जॉइनिंग दी जाए उत्राखट में अभी कोरूना का खत्रा पूरी तरह से टला नहीं था कि कोरूना के साथ-साथ अब डेंगू का खत्रा भी बढ़ता नजर आने लगा है बता दे हाल ही में देहरादून में डेंगू के बारा मरीज सामने आये हैं जो की एक ही कॉलोनी इंदरा नगर के रहने वाले हैं बता दे कि स्वास्त बिभाग और नगर निगम पिछले तीन महीने से डेंगू के बचाओ के लिए तैयारियों में जुटा हुआ है लेकिन जब डेंगू का प्रकोप सामने आया तो राजधानी में डेंगू के मामले भी दिखने लगे हैं हाला कि देहरादून सीमो मनूज उपरेती का दावा है कि डेंगू से बचाओ के लिए हर तरह के उपाए किये जा रहे हैं उन्होंने कहा कि इसके लिए लोगों को जागरुक रहने की जरुवत है बरसाद के पानी को किसी भी तरह से इखटा नहीं होने देना है इसके साथ युन्होंने बताया कि अस्पतालों में भी डेंगू के मरीजू के लिए अलग से वार्ड बनाए गए है किना में… यह कुछ ऐसे आये हैं जिलह में जहसे की लगवाय कभी 12 केसे रिपोर्ट हुए हैं और यह जो 12 के 12 केसे हैं इनको अभी जो जो देखा आए उनको फॉलू कर रहा है variance जिलह मलेरीजी ऑरडिकारी जो इसमें यह 12 के 12 केसे ठीक हैं मिल्कुरू को nice बास्त है और यह कि यह 12 केस यह लगवग एक ही एरिया से हैं इसमें जुश्यादा दिखाई पड़ रहा है कि इंदरा नगर शेत्र वहां पर दिखाई पड़ है और वैसे हमारे जो टीम हैं वो पूरी की पूरे दरहदून में जो है इसमें लगी भी है अपने जगे जगे लोग जा रहे हैं दरहदून के लाल तपड में उस वक्त हड़कम मच गया जब एक लीसा फैक्टरी में अचानक आग लग गई बता दें फैक्टरी के आजपास का इलाका घनी आबादी वाला है जिससे आजपास के इलाके में भी लोग दहशत में नज़र आए आग इतनी भयानक थी कि काफी दूरी से भी आग की उची उची लपटें और काला धुआ दिखाई दे रहा था वहीं मौके पर पहुँचे दमकल के वाहन ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काप उपाया बता दें जिस वक्त ये हाथसा हुआ है उस वक्त फैक्टरी के अंदर कई करमचारी मौजूद थे तो दहरादून की लीसा फैक्टरी में आग लग गई जिसकी तस्वीरे आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं फैक्टरी में आग लगने की ये तस्वीरे देखिए जहां पर आग की लपटें उचाईयों को छू रही हैं जहां पर ये आग ने विवत्स रूप धारण कर लिया और कड़ी मशक्कत के बाद इस आग पर काबू पाया जा चका है दमकल की कई गाड़ियां मौके पर पहुंची जिन्होंने आग को बुझाने का कारिक किया आग लगने से आसपास के अलाकों में भी हड़कंप मच गया आपको बता दें यह हाथसा उस वक्त हुआ था जिस वक्त फैक्टरी के अंदर कई करमचारी मौझूद थे आग की लप्टे आसमान को चू रही थी जिसके बाद दमकल की गाड़ियां पहुंची और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया यह एक्टली जो है लीसा से जो विरोजा वगरा बनाते है कुछ सिस्टरे का बनाते है यहां पर लीसा स्टोर है उसमें आग लगी है यहां पर मजदूर काम भी कर रहे थे और उनको पूछा गया कि अंदर कोई इस तरह का कोई लेंडर तो नहीं है तो हमारे दो नो तरब से दो गाड़ियां लगी है पायर फैर्टिंग के काम पर रहे हैं मैंकाशेपूर में आज किसान कॉंगरिस के प्रदेश अद्यक्षर सुशील राठी ने राम नगर रूड स्थित कॉंगरिस किसान कारयले का उद घातन किया इस दौरान उन्होंने पत्रकारों से बाच्छीत करते हुए कहा कि कॉंग्रेस दौरा निकाली जा रही परिवर्तन यात्रा से बीजेपी सरकार का पतन तै है उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस की परिवर्तन यात्रा चार चरणों में होना तैह हुआ है, जिसकी शुरुआत खटीवा से हो चुकी है। कि कमान पूर मुख्यमंत्री हरी श्रावत प्रदेश अद्यक्ष गणिश गोदियाल और नेता प्रतिपाक्ष प्रितम सिंग समेट पार्टी के दिगज नेता सयुक्त रूप से संभाल रहे हैं कि इसमें चल लिये जिसको हमने चार चर्णों में राका है पहले चलन हमारा है और वह परिवत्तन यात्रा चल लिए और जिस तरीके से पूरे प्रिदेश में और खटीमा से यात्रा शुरू ही है उसमें जन सहलाब किसान वाई आम जन जिस तरह से उमड़ ने हैं उससे लग है कि यह सरकार जो है धरसाई हो गई और इस सरकार को अब जो उखनने का टाइम आ गया है और कांग्रेश पार्टी की सरकार जो है पूरे प्रिदेश में आ रहे हैं में उदम सिंग नगर में दरजनों लोगों ने उपजलादिकारी के माध्यम से रास्टपती को ग्यापन भेज कर दिल्ली सिविल डिफेंस में काम करने वाली साविया सैफी के साथ सामोहिक दुशकर्म के बाद निर्मम हत्या करने वाले दरिंदों के खिलाफ कठोर से कठो नहीं लोटी गरवालों ने काफी खोजबीन की पर साविया का कोई पता नहीं चल पाया जिसके बाद सूचना मिली कि साविया की हत्या हो चुकी है उन्होंने कहा कि देश में आए दिन हो रही ऐसी घटनाओं से देश की बहन बेटियां अपने आपको असुरक्षित महसूस कर रही हैं उन्होंने कहा कि बेटियों की सुरक्षा के लिए कोई सख्त कदम ऊठाने की आविशकता है इसके साथ ही उन्होंने मांग की है कि साबिया के हत्यारों को जल्द से चल्द पकड़ कर फास्ट कोट के माध्यम से मुकदमे की सुनवाई की जाए और कातिलों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए उतरकाशी के हुडोली गाउं में आयोजेत सरोजगार शिवर में 44 लाख से अधिक की धनराशी को सुईकरती दी गई है जिसे युवाओं में काफी उत्साहा देखने को मिला आपको बता दें प्रदेश को आत्म निर्भर बनाने की मुहिम में मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी के निर्देश पर गाउं गाउं में स्वरोजगार शिविर लगा कर युवाओं महिलाओं को स्वरोजगार के जरिये स्वावलम्नी बनाने के लिए काम किया जा रहा है इसी क्रम में शनिवार को विकास खंड पुरोला के हुडोली गाउं में स्वरोजगार शिविर का आयोजन किया गया था जिसमें 17 ग्रामीड लाभार्थियों ने स्वरोजगार अपनाने के लिए बैंक से रिडवित्रन को लेकर आवेदन किया था जिसमें बैंकों द्वारा सभी आवेदन पत्रों पर करीब 44 लाख रुपे की धनराशी की सुईकरती परदान कर दी गई है वहीं जिलादिकारी मयूर दिक्षित ने कहा कि COVID-19 के चलते बाहरी प्रांतों से काफी संख्या में प्रवासी घर लोटे हैं जिने सुरोजगार अपनाने के लिए प्रेरित किया जा रहा है ताकि प्रवासी वास्थानिय युवा अपना खुद का व्यविसाय शुरू कर अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत कर सके उन्होंने बताया कि युवाओं को सुरोजगार से जोडने के लिए इस महीने गाउं गाउं में जाकर सुरोजगार शिवय लगाया जाएगा ताकि ग्रामीड युवाओं को सरकार की जनकल्यान कारी यूजनाओं का लाब प्राप्त हो सके आटा दाम चक्की अपने गवं में लगाना चाहता हूँ और इसमें मैं सरकार से विभाग से फुट साहिता आने जाए के लिए आया हूँ और मैं उक्या मुट्री में सरुथदार युजनला धन्यवाद करता हूँ आज क्या बोलते हैं एक स्वरोजगार मुहिम जिलाने के सरकार की बैठक थी जिसमें क्या बोलते हमको डूली बुलाए गया तो और सरकार वारा जो युजनला चलाई चाहरी है जाकिरा चमुली के कड़ प्रयाग शेहर से करीब एक किलोमीटर पीछे रिशिकेश गौचर की और एक ट्रक जोकी रामनगर की तरफ जा रहा था कर्ण प्रिया के पास अचानक अन्यंत्रित हो गया और लगभग 150 मीटर गहरी अलक नंदा नदी की खाई में जाकिरा वाहन दुरगटना की सूचना मिलतने पर SDRF की टीम गौचर ने कड़ी मशक्कत के बाद दुरगटना गरस्तर ट्रक के चालक का शौव रेस्क्यू कर निकाला है ट्रक चालक की पहचान रामनगर निवासी 35 वर्शिय अजगर के रूप में हुई है मामले में चालक के शौव को पोस्ट मॉर्टम के लिए भेच दिया गया है तो चमोली का एक पूरा मामला जहां पर अन्यंत्रे टक खाई में जागिरा जिसके बाद ट्रक चालक की मौत हो गई और ट्रक चालक के शौव को रेस्क्यू कर SDRF की टीम में बाहर निकाला है शौव की करणप्रयाक से हमें सूचना मिली थी कि यहां करणप्रयाक के पास एक उनिटर पहले कि दालेशार महादेब के समीक एक ट्रक जो खाई में गिर गया था इस उसना पर हमारे SDRF कीम जो गोचार की ती तुरेंट घपनास्ताल पे गए मौके पे नीचे खाई में उतरी जो दगबग इसके सुपन कर दिया गया रुड़की में टाटा मोटर्स की ओर से टोक्यो अलम्पिक्स में शानदार प्रदर्शन करने वाली हैट्रिक गर्ल बंदना कटारिया को सम्मान सोरूप एक कार भेट की गई है जिस पर बंदना कटारिया ने कंपनी का आभार व्यक्त करते हुए इस होसला अवजाई पर कहा कि ये उत्साहवर्धन अन्य खिलाडियों के लिए एक सबक होगा जो देश के लिए कुछ करते हैं उनके लिए देशवासी बहुत कुछ करते हैं इस मौके पर टाटा मोटर्स के मैनेजर ने कहा कि पूरी महिला होकी टीम ने अपने प्रदर्शन से विश्व में भारत का डंका बजा दिया है बंदना कटारिया तो हैटरिक गर्ल के रूप में हम सभी के दिलों में बस गई है वंदना कटारिया और पूरी महिला हौकी टीम ने राश्टे खेल हौकी के प्रती भारतियों के दिलों में प्रेम और बढ़ा दिया है आपको बता दें कि रुड़की में दहरादून रोड स्थित टाटा के शोरूम पहुंची भारतिय हौकी टीम के स्टार खिला डी वंदना कटारिया का शोरूमें जोर्दा स्वागत किया गया जिसके बाद उनके अच्छे प्रदर्शन के लिए एक कार सम्मान सोरूम भेट की गई है इस मौके पर वंदना ने लड़कियों के लिए कहा कि माता पिता को भी लड़कियों को आगे बढ़ने का अवसर देना चाहिए उन पर रोक नहीं लगानी चाहिए लड़कियों को उनके लक्ष तक जाने देना चाहिए और लड़कियों को भी कड़ी मेहनत करके अनुशासन में रहे कर अपने लक्ष को पाना चाहिए तो फिलाल के लिए उत्राखंट के इस खास बुलिटिंग में इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहेगा न्यूस वर्ल्ड इंडिया के साथ धन्यवाद झाल झाल